नमस्कार दोस्तो आपको फिट से सवगर एडिया वाए क्रेटीफ यूटूब चैनल बरते दोस्तो आज का वीडियो काफी ज्यादा यूसफुल होने वाला है क्योंकि आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को एक ऐसा सर्केट सिंपल सर्केट बनाना बताऊंगा जिसकी ह बनाकर आपको सेल बदलने का जंजत ही खतम हो जाएगा वीडियो काफी यूसफुल होने वाला है आप लोगों के लिए सो मेक्सूर कि आप इस वीडियो को स्टार्टिंग से एंड तक देखना तो चली वीडियो स्टार्ट करते हैं इस मस्त जुगाड को बनाने के लिए हम लोगों को दो कॉपनेंट्स की जरूरत पड़ेगी एक बैटरी एंड एक हमारा चार्जिंग मॉडियल आपको पता होगा यह चार्जिंग मॉडियल काफी ज्यादा फेमेंसे टीपे 4056 चार्जिंग मॉडियल यहापर मैंने रिजिस्टर क्यों लगा यह भी आपको इस वी मिली एंपीर का बैटरी यूज कर रहा हूँ जो की छोटे साइस का है आप लोगों को मैं कहूंगा छोटे ही बैटरी का यूज करें चोटा बैटरी रहेगा तो बड़े ही अराम से रिमोट में आ जाएगा किसे भी जगा पर आजाएगा यहां पर आप देख पा रहेंगे हमारे बैटरी है जो की 200 मिली एंपीर का है ओके और यह रहा हमारे चार्जिंग मॉडियल जहां पर कि हम लोगों को थोड़ा सा मॉडिफिकेशन करना है मॉडिफिकेशन क्या करना है यहां पर जो आर्थरी रेजिस्टर है जो की करेंट लिमिट रेजिस्टर है इसको हटा क हमार 3 register को remove करके हमें 4.7k का register कुछ इस प्रकार से connect कर लेना है लेकिन आप लोग battery 200mAh का ही use करना अगर आप लोग 4.7k का register इधर लगा रहे हो तो अगर आप लोग 100mAh का बैटरी यूज करोगे तो यहाँ पर आप लोगों को 10k का register connect करना पड़ेगा मैंने यहाँ पर एक चार्ट बनाया है जिसकी help से आप लोग register connect कर पाएंगे यह हमारा बैटरी वाला सेक्षन है और यह सेक्षन हमारे register वाला सेक्षन है यहाँ पर बैटरी का mAh है यदि आपका बैटरी 130mAh करेगा या इसके अंडर रहेगा तो आप लोगों को 10k का register यूज क रहता है जो कि है 4.7k का जो कि मैंने इस charging module में यूज किया है यह charging module हमारा एक MPR करते है जिस कारण कि हम लोग register चेंज कर रहे है जो कि suitable होगा हमारे बैटरी के लिए इससे आप लोगों का बैटरी खराब नहीं होगा over current के कारण मैं आपको 100% कहूँगा कि आप लोग भी register का यूज करें आपके बैटरी के according बहुत एज़ी है आपके बैटरी के बहुत आप लोगों को देखना कि आपके बैटरी कितने मिली एंपियर का है फिर चार्ट के हिसाब से आप लोगों को register select करने के बाद आप लोगों को इसे अपने BMS module में लगा लेना मतलब charging module में आथरी यहां पर लिखा है वहां पर लगा देना है अब हम लोगों को charging module में बैटरी sold कर लेना है तो यहां पर देख पा लोगों कि मैंने बैटरी को sold कर दिया अब output terminal पर दो wire sold कर लेंगे सो हमारा circuit complete हो चुका है सो देखा आपने कितना आसानता इस circuit को बनाना अब यहां पर एक चीज़ आप लोगों को बता दू इस circuit को उसी ही जगा पर use करेगा जहां पर की double sale का use हो रहा जैसे कि आप इस circuit को remote में use कर सकते क्योंकि remote में double sale का use होता है अगर आप इस circuit को घड़ी म आप लोगों को बना कर रहा है अब आप लोगों को इस circuit को remote में लगा कर बताता हूं यहां पर मैं आप लोगों को पहले बता दूर्यमोट वरकिंग कंडिसर में देख पा रहा हो एड़ी ब्लिंक कर रहा है ऑके अब इसे निकालते है आप लोगों को बैटरी का प्लस वाला वायर है यहाँ पर connect करना है ज्यादर तर रिमोट के case में यही होता है कि नीचे वाले terminal बोड से connected होता है यह दो टर्मिनल को आप लोगों को ऐसे ही छोड़ देना है क्योंकि यह आपस में ही जुड़े हुगा है आप लोगों को मैं अभी चेक करके दिखाता हूं यहाँ पर मैंने continuity टेस्टर ले लिया अब देख पा रहे हों कि यह दिखिया लाल लाइट जाल रहा है जैसा कि मैंने आप लोगों को बताया उपर वाले टर्मिनल आपस में ही जुड़े रहते ज्यादत है रिमोट के आप लोगों को नीचे वाले टर्मिनल पर जो वायर से कनेट कर लेना है यह स्पिरिंग अला माइनस टर्मिनल है जहां पर प्लस लिखा है यह हमारा सब्सक्राइब करता है जब बटन को प्रेस करते हैं सब्सक्राइब करने चैनल पर नहीं तो सब्सक्राइब करना कैसा लगा यह आपको जुगा आपको जुगा मस्त जुगार मुझे कमेंट करके जरू से बता है तो यह वीडियो तेकनिक लिए आपका बहुत बहुत थन्यवाद